शुरू में चंद्रमा पृत्वीं की च्याया के असपश्ट हिस्सों में जाने वाला है जिनको पlikणा पर जाना जाता है इसलिए हम ग्रहन के इस हिससे को एक पिनबरल ग्रहन कहते हैं आखिरकार यह प्रत्वी की पूर्ण छाया के पीछे से गुजरना शुरू कर देगा और हम एक आशिक ग्रहन देखना शुरू करेंगे जहां एक बहुत ज्यादा गहरी छाया आने लगेगी जो पेनम्रल छाया की तुन्ना में बहुत ज्यादा ध्यान देने योग्यों होगी आखिरकार चीजें बिलकुल पहले की तरह हो जाएंगी अगर आप इसे देखने के लिए सही क्षेत्रों में हैं तो चंद्रमा की पूरी सता ज्यादा गहरी और लाल दिखाई देगी और इस तरह पूर्ण चंद्रग्रहन दिखेगा इसे देखने के लिए सबसे अच्छी जगा एशिया के पूर्व में होगी इसलिए विशेश रूप से रूस जापान में अच्छा नजारा दिखेगा न्यूजिलेंड में भी बहुत अच्छा द्रिशे दिखेगा कनाड़ा के बड़े हिस्से में लोग इसे अच्छी तरह से देख पाएंगे साथ ही पश्चवी अमेरिका में भी चंद्रग्रहनों को देखना बहुत आसान होता है इसलिए आपको किसी खास उपकरण की ज़रूरत नहीं है अगर आप दूरबीन का इस्तमाल करते हैं तो आपको थोड़ा भेटर द्रिशे मिलेगा लेकिन आपको नंगी आंखों से भी एक बहुत ही शानदार द्रिशे दिखेगा एक सवाल है कि चंद्रमा लाल रंग का कैसे हो जाता है दरासल जब चंद्रमा की सतह तक पहुँचने वाला प्रकाश पहले प्रिथवी के वायुमंदल से होकर गुजरता है तब ऐसा होता है यहाँ कितना लाल दिखाई देगा यहाँ इस बात पर निर्भर करता है कि उस वक्त प्रिथवी का अट्मोस्फियर कितना धूल भरा होगा इसका कारण यहाँ है कि थोड़ी सी सूरज की रोश्णी जो अभी भी चंद्रमा की सतह तक पहुँचने में सक्षम है सूरज की रोश्णी जो प्रिथवी के बिल्कुल किनारों के चारों और गुजर चुकी है प्रिथवी का वायुमंडल वास्तव में एक तरह से उस प्रकाश को चारों और जुकाता है और इसे चंद्रमा की सतह पर प्रक्षपित करने के लिए एक जगा ले जाता है जैसे की आप पानी के एक गिलास के माध्यन से देखते हैं और आप देख सकते हैं की इसके पीछे की प्रिष्थभूमी थोड़ी सी शिफ्ट हो जाती है Sunset and Sunrise, so it's that same reddish colors that we see at those times of the day that will reach the moon's surface